नमस्कार, The Cooking Rack में आप सभी का स्वागत है। व्रत के लिए बनाएँगे स्वीट पोटैटो शकरकंदी का चिप्स। जिस तरह हम आलू और केले का चिप्स बनाते हैं और खाने में अच्छे लगते हैं, उसी तरह स्वीट पोटैटो शकरकंदी के भी चिप्स बहुत आसानी से बन जाते हैं और खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने चार पीस शकरकंदी लिया है और इसे अब छील लेंगे। चिप्स बनाने के लिए मोटे शकरकंदी लीजिए, जिससे चिप्स अच्छा बनता है। आप इसे छील कर भी बना सकते हैं या इसे बिना छीले भी आप चिप्स बना सकते हैं। तो हमने सारे शकरकंदी को छील लिया है और इसे पानी में भिगो कर रखेंगे। अब इसको हम डायमंड शेप में काट कर इसका आगे का भाग निकाल देंगे। यहाँ पर हमने लिया है दो गिलास ठंडा पानी और अब इसमें हम चिप्स को काटेंगे। तो आप देख सकते हैं, इसी तरह हमें चिप्स कटर से चिप्स को काट लेना है और काट कर इसे पानी में डालते जाना है। आप अगर व्रत में नमक खाते हैं तो इस पानी में थोड़ा सा सेंधा नमक डाल दीजिए। पानी फ्रिज का ठंडा ही लीजिए। तो आप देख सकते हैं, इसी तरह हमने सारे चिप्स को काट लिया है और इसे पाँच मिनट के लिए इसी पानी में रहने देंगे। फिर इसे अच्छी तरह से दो तीन बार धो लेंगे और एक छन्नी में निकाल लेंगे। अगर आप ज़्यादा चिप्स बना रहे हैं तो इसे कॉटन के कपड़े में फैला दीजिए, नहीं तो छन्नी में ही पाँच मिनट के लिए रहने दीजिए ताकि पानी सब निकल जाए। तेल को हमने अच्छी तरह से गर्म कर लिया है हाई फ्लेम पर। फिर फ्लेम को स्लो कर देंगे और इसमें शकरकंद के चिप्स को डाल देंगे। तो दो से तीन मिनट तक इसे स्लो फ्लेम पर तलेंगे। फिर एक मिनट के लिए इसे हम हाई फ्लेम पर तलेंगे। चिप्स का कलर चेंज हो गया है और ये क्रिस्पी हो गया है। अब इसे एक नैपकिन पेपर पर निकाल लेते हैं। हमने सारे चिप्स को तेल से निकाल लिया है। अब इसमें डालेंगे बाकी के चिप्स को। तो जैसे ही हम तेल में चिप्स को डालेंगे, फ्लेम को स्लो कर देंगे। चिप्स को बीच-बीच में चलाते हुए दो से तीन मिनट तक स्लो फ्लेम पर तलेंगे। उसके बाद फ्लेम को हाई कर देंगे। एक मिनट इसे हाई फ्लेम पर तलेंगे। आप देख सकते हैं इस चिप्स का भी कलर चेंज हो गया है और अब इसे हम निकाल लेते हैं तेल से। तो इस तरह चिप्स को आप बनाएंगे तो आपका चिप्स बहुत ही अच्छा और क्रिस्पी बनेगा। तो हमने सारे चिप्स को तल लिया है और अब इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में। फ्लेम को बंद कर देंगे। अब आप देखिए चिप्स बहुत ही क्रिस्पी बना है।
अब इसके ऊपर डालेंगे सेंधा नमक। अगर आप व्रत में सेंधा नमक खाते हैं तो इसके ऊपर थोड़ा सा नमक डाल लीजिए और थोड़ा सा पिसा हुआ लाल मिर्चा डाल लीजिए। अगर नमक नहीं खाते हैं तो आप इस चिप्स को ऐसे ही खा सकते हैं। चिप्स बहुत ही क्रिस्पी बना है। अब खाकर भी टेस्ट कर लेते हैं। तो ये चिप्स खाने में भी बहुत ही क्रिस्पी है। तो है ना बनाना शकरकंदी का चिप्स कितना आसान। अब आप इसे व्रत में ज़रूर बनाकर खाइए। रेसिपी पसंद आती है तो लाइक, शेयर, कमेंट कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं इसी तरह एक नई रेसिपी के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।